गाँव जांडवाला बागड़ में धूमधाम से मनाया ईद का पर्व। गाँव जांडवाला बागड़ की मस्जिद में ईद का पर्व शनिवार को बड़े धूमधाम के साथ मनाया गया। इस दौरान गाँव जांडवाला बागड़, रूपाणा, पीली मंदौरी, दैयड़, जोगीवाड़ा से सैकड़ों मुस्लिम भाई यहाँ एकत्रित हुए। सुबह मस्जिद के मौलवी सिराजुद्दीन ने नमाज अदा करवाई। इस मौके पर गाँव के हिंदू भाइयों ने मुस्लिम भाइयों को गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। रमजान महीने के आखिरी दिन का चाँद देखकर अगले दिन सुबह ईद का त्यौहार मनाया जाता है। मुस्लिम समुदाय के लोगों ने रमजान माह के आखिरी दिन का चाँद देखने के बाद शनिवार को सुबह खुशी से ईद उल फितर का त्यौहार मनाया। सुबह मस्जिद में समुदाय के लोगों ने नमाज अदा की और मिठाइयाँ बांटकर खुशी का इजहार किया। ईद का त्यौहार एकता और आपसी सौहार्द की भावना को बढ़ावा देता है, जिसके चलते गाँव जांडवाला बागड़ के हिंदू लोगों ने भी अपने मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ गले मिलकर ईद को मुबारकबाद दी और खुशी का इजहार किया। गाँव बणगांव से युवक गायब, मां की मौत से सदमे की आशंका। गाँव बणगांव से एक युवक गायब हो गया। मां की मौत की सूचना पर आशंका जताई जा रही है कि उसे गहरा सदमा लगा। पुलिस मामले की जाँच कर रही है। शनिवार को मिली जानकारी के अनुसार बणगांव निवासी महेंद्र ने पुलिस को दी शिकायत में बताया कि उसका पुत्र भीम अचानक कहीं चला गया। उन्होंने उसकी अनेक स्थानों पर तलाश की, लेकिन कोई पता नहीं चला। पुलिस ने गुमशुदगी का मामला दर्ज किया है। वहीं उसी दिन उसकी मां का देहांत हो गया था। परिजन आशंका जता रहे हैं कि उसे गहरा सदमा लगा हो सकता है, जिसकी परिजन भी अपने स्तर पर तलाश कर रहे हैं। वहीं पुलिस ने भी जाँच शुरू कर दी है। इस संबंध में किसी को भी कोई सूचना मिले तो कृपया वह उनके परिजनों व भट्टू कलां पुलिस को इसकी सूचना दे, ताकि परिजन को उनका खोया हुआ लाल मिल सके। गाँव शेखुपुर दड़ौली में एक व्यक्ति से मारपीट के आरोप में पुलिस ने तीन के खिलाफ किया मामला दर्ज। गाँव शेखुपुर दड़ौली में एक व्यक्ति से मारपीट करने के आरोप में पुलिस ने तीन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। शनिवार को पुलिस से मिली जानकारी अनुसार घायल हरपाल निवासी शेखुपुर दड़ौली ने आरोप लगाया कि उसने अपने खेत में सब्जी की खेती की हुई है, जिसमें पड़ोस में गेहूँ कढ़ाई का कार्य चल रहा था, जिसकी धूल से उसकी सब्जी की फसल खराब हो रही थी। ऐसा करने पर जब उसने रोका तो आरोपी रोहतास, हनुमान, कपिल ने उस पर हमला बोलकर उसके साथ मारपीट कर दी। पुलिस ने शिकायत के आधार पर आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है।
गाँव रामसरा के पास कार से लाई जा रही 48 बोतल शराब बरामद, मामला दर्ज। गाँव रामसरा के पास कार से लाई जा रही 48 बोतल शराब बरामद कर पुलिस ने मामला दर्ज किया है। शनिवार को मिली जानकारी अनुसार पुलिस को सूचना मिली कि एक व्यक्ति कार में शराब रख रामसरा रोड से भट्टू की ओर आ रहा है, जिस पर पुलिस ने गाँव रामसरा व महराना के बीच नहर पुल पर नाका लगाया। तभी राजस्थान साइड से कार आती दिखाई दी। पुलिस देखकर चालक ने कार मोड़ दी, जिसे पुलिस ने पकड़कर उसके कब्जे से दो थैलों में रखी 48 बोतल शराब ठेका देसी मार्का माल्टा मस्ती बरामद कर चालक जसवीर निवासी दैयड़ को काबू कर उससे उक्त शराब संबंधित परमिट व लाइसेंस मांगा। न दिखा पाने पर उसके खिलाफ आबकारी अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है।